हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग न्यायालय की अवमानना यानी contempt of court के कॉन्सेप्ट के विषय में चर्चा करने जा रहे हैं। यह एक ऐसी अवधारणा है जो प्रायः विवादों में घिरती रही है। मूलतः इस अवधारणा का विकास ब्रिटेन में किया गया। न्यायालय की गरिमा को बनाए रखने के लिए इस अवधारणा का प्रतिपादन किया गया था। हालांकि अब ब्रिटेन, अमेरिका जैसे देशों में इसे समाप्त किया जा चुका है। क्या है इसका औचित्य और क्यों इसे उन देशों में समाप्त किया गया है, भारत में क्या इसका प्रयोग होना चाहिए, किस प्रकार होना चाहिए, ये सब विश्लेषण हम लोग अन्य वीडियो में करेंगे। इस वीडियो में हम केवल और केवल अभी न्यायालय की अवमानना की संकल्पना की चर्चा करने जा रहे हैं कि वास्तव में न्यायालय की अवमानना का आशय हमारे यहाँ भारतीय संदर्भ में क्या है। तो भारतीय संदर्भ में न्यायालय की अवमानना का आशय क्या है, इस बात की हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। तो भारत में जो न्यायालय की अवमानना है, संविधान में ये कहा गया है न्यायालय की अवमानना contempt of court, न्यायालय की अवमानना के लिए संविधान के अनुच्छेद 129 में उच्चतम न्यायालय को और आर्टिकल 215 में उच्च न्यायालय को दंड देने की शक्ति दी। तो भारतीय संविधान के ये दो अनुच्छेद न्यायालय की अवमानना के विषय में प्रावधान करते हैं। लेकिन वास्तव में न्यायालय की अवमानना क्या है, क्या दंड दिया जा सकता है, किस प्रकार कार्यवाही की जा सकती है, संविधान इसे कवर नहीं करता। इसके लिए संसद ने इन प्रावधानों को लागू करने के लिए, इन्हें व्यवहार में लाने के लिए संसद ने न्यायालय अवमानना अधिनियम निर्मित किया है, contempt of court act 1971। न्यायालय की अवमानना अधिनियम 1971 निर्मित किया गया है और इस विधि में संसद के द्वारा निर्मित की गई इस विधि में न्यायालय की अवमानना की परिभाषा दी गई है और दंड के प्रावधान दिए गए कि परिभाषा क्या होगी और दंड क्या दिया जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर न्यायालय की अवमानना की परिभाषा और दंड के विषय में चर्चा कर लेते हैं। तो न्यायालय की अवमानना की परिभाषा क्या है, हम लोग इस बात की चर्चा करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में देख लेते हैं। जो इस अधिनियम की यानी contempt of court act जो हमने अभी पढ़ा, contempt of court act 1971, अभी पूरा फॉर्म वहाँ पर लिखा था, यहाँ शॉर्ट में लिख दे रहे हैं, COCA 1971, contempt of court act 1971 का जो सेक्शन 2 है, धारा 2 है, वह न्यायालय की अवमानना को परिभाषित करती है, डेफिनेशन देती है। और यहाँ पर न्यायालय की अवमानना की परिभाषा दो रूपों में की गई, दो रूपों में की गई, दो रूपों में की गई। कौन कौन से दो रूपों में की गई है? एक को सिविल अवमानना कहा गया है, सिविल अवमानना, और दूसरे को दांडिक अवमानना। दो रूपों में कंटेम्प्ट की परिभाषा की गई, civil contempt और criminal contempt. बोलचाल में हम लोग contempt of court कह देते हैं, लेकिन वास्तव में यह तय करना होता है कि contempt of court किस नेचर का है, क्या वह civil contempt है या क्या वह criminal contempt है। कब civil contempt होता है, सिविल अवमानना कब होती है? जब न्यायालय के किसी भी निर्णय, जब न्यायालय के किसी भी निर्णय, आदेश, निर्देश, डिक्री या रिट या रिट का उल्लंघन किया जाए, का उल्लंघन किया। न्यायालय ने जो आदेश, सरल भाषा में कहें कि न्यायालय ने जो आदेश या निर्देश दिया है, अगर उस आदेश या निर्देश आदि का उल्लंघन किया जाता है, रिट न्यायालय जारी करता है, उसका उल्लंघन किया जाता है, तो वो civil contempt कहलाएगा। या अथवा या न्यायालय में कोई वचन दिया गया है, या न्यायालय में दिए गए वचन को भंग करना। न्यायालय में आपने कोई वचन दिया है, कोई एफिडेविट आपने प्रस्तुत किया और आपने उसे भंग कर दिया, उसके अगेंस्ट काम कर दिया, तो इसे न्यायालय की अवमानना मानी जा सकती है और इसे civil contempt कहा जाता है, इसे सिविल अवमानना कहा जाता है। सिविल अवमानना की प्रकृति दांडिक अवमानना की तुलना में प्रकृति के नज़रिए से थोड़ी कमतर होती है, लेकिन जो दांडिक अवमानना है वह दांडिक अवमानना सिविल अवमानना की तुलना में गंभीर मानी जाती है। कब बनती है criminal contempt? कब बनता है criminal contempt? Criminal contempt तब बनता है, यानी न्यायालय की अवमानना में कब दांडिक अवमानना मानी जाएगी, जब ऐसा लिखित या मौखिक प्रकाशन किया जाए, पब्लिकेशन किया जाए, प्रकाशन या कार्य किया जाए। कैसा लिखित या मौखिक प्रकाशन या कार्य किया जाए? प्रकाशन यानी बोला जाए, लिखा जाए, फेसबुक पर लिख दीजिए, ट्विटर पर लिख दीजिए, ट्विटर पर कह दीजिए, या ऐसा कोई कार्य कर दीजिए, आप एक्ट कर दीजिए। कैसा कार्य? जो न्यायालय की निंदा करते हो, जो न्यायालय की निंदा करते हो, जो न्यायालय की निंदा करते हो, या ऐसी प्रकृति वाले हों जिसमें न्यायालय की निंदा मानी जा सके, ऐसी प्रकृति वाले हों। दूसरी बात, न्यायालय के प्राधिकार को कम करते हो, न्यायालय के प्राधिकार को कम करें, या ऐसी प्रकृति के हों जो न्यायालय के प्राधिकार को कम करें, या तीसरी बात, न्यायालय पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले हों, न्यायालय पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले हों, या चौथी बात, जो न्यायिक कार्यवाहियों में जुडिशियल प्रोसीडिंग्स में, न्यायिक कार्यवाहियों में बाधा उत्पन्न करते हों, बाधा उत्पन्न करते हों। तो contempt of court act COCA 1971, COCA 1971 ये कहता है, उसका सेक्शन 2 ये कहता है कि कोई भी कार्य contempt of court की श्रेणी में दो तरीके से आता है, या तो civil contempt या criminal contempt. Civil contempt की श्रेणी में तब आएगा जब न्यायालय के आदेशों का उल्लंघन हो, न्यायालय के आदेशों का उल्लंघन हो या वचन भंग कर दिया जाए, वचन जो न्यायालय में दिए गए वो भंग कर दिए जाए। दूसरा criminal contempt होगा, और criminal contempt तब होगा जब न्यायालय के प्राधिकार को कम करे, निंदा करे, न्यायालय पर प्रतिकूल प्रभाव डालें या फिर न्यायालय की कार्यवाही में बाधा उत्पन्न करें, तब उसे contempt of court माना जाएगा। तो इतनी चीज़ों को contempt of court के रूप में माना जाता है, contempt of court के रूप में इतनी बातों को शामिल किया जाता है, इतनी चीज़ें मिलकर के contempt of court बनाती हैं। अब अगर contempt of court किया है किसी ने, यदि किसी पर यह आरोप लगा है कि उसने contempt of court किया है तो क्या दंड मिलेगा, हम लोग उस दंड की चर्चा कर लेते हैं। Contempt of court के लिए जो दंड की मात्रा तय की गई है, जो दंड की मात्रा तय की गई है वह है 6 माह के लिए कारावास दिया जाएगा, 6 माह का कारावास दिया जाएगा, या 2000 रुपये का जुर्माना दिया जाएगा, लगाया जाएगा, या दोनों। 6 माह तक का कारावास है, 6 माह के से कम की कोई भी अवधि हो सकती है, तो मैक्सिमम 6 मंथ होगा। तो 6 माह तक का कारावास हो सकता है और या फिर 2000 रुपये का जुर्माना लगाया जा सकता है और या फिर दोनों दिया जा सकता है। ये दंड का प्रावधान किया गया है अगर किसी भी व्यक्ति पर न्यायालय की अवमानना का आरोप सिद्ध होता है तो। अब इसके बाद ये तो न्यायालय की अवमानना का कॉन्सेप्ट और चर्चा थी, लेकिन न्यायालय की अवमानना के लिए अपवाद भी हैं। क्या अपवाद है न्यायालय की अवमानना का? हम लोग न्यायालय की अवमानना के अपवाद की भी चर्चा कर लेते हैं कि कब न्यायालय की अवमानना नहीं मानी जाएगी। कोका एक्ट में ही, कोका 1971 में ही, कोका 1971 में ही अपवाद लिखे गए हैं कि कब न्यायालय की अवमानना नहीं मानी जाएगी। यानी अगर न्यायालय के संबंध में कोई कार्य किया गया है और उसे न्यायालय की अवमानना नहीं माना जाएगा, तो अपवाद का मतलब हो गया कि निम्नलिखित को अवमानना, निम्नलिखित को अवमानना यानी कंटेम्प्ट नहीं माना जाएगा। निम्नलिखित को कंटेम्प्ट नहीं माना जाएगा। इसे नहीं माना जाएगा निम्नलिखित को कंटेम्प्ट, इसको नहीं माना जाएगा। पहली बात, निर्दोष प्रकाशन, दोष रहित प्रकाशन अगर किया जाता है किसी भी न्यायालय के निर्णय का, न्यायालय की कार्यवाही का, जिसका भी दिया गया है और उसका वितरण किया जाता है, तो अगर निर्दोष प्रकाशन है और वितरण है तो उसे कार्यवाही नहीं माना जाता। दूसरी बात, न्यायालय से संबंधित कार्यों का, न्यायालय से संबंधित कार्यों का सही व उचित प्रकाशन। अगर न्यायालय से संबंधित कार्यवाहियों का सही व उचित प्रकाशन हो, आजकल खूब होता है न्यायिक कार्यवाहियों का, तो उसे भी कंटेम्प्ट नहीं माना जा सकता अगर सही व उचित का प्रकाशन है। तीसरी बात, न्यायिक कार्यों की, जो न्यायिक कार्य किए गए हैं, न्यायिक कार्यों की उचित आलोचना। अब ये उचित जो शब्द है वो बड़ा ग्रे है, एरिया है, और यही विवाद पैदा कर देता है। फिलहाल हमने कहा हम लोग यहाँ पर विवाद की चर्चा नहीं कर रहे हैं, केवल कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं। तो न्यायिक कार्यों की जो उचित आलोचनाएं हैं वे की जा सकती हैं और वे न्यायालय की अवमानना की श्रेणी में नहीं आती, उन्हें अवमानना नहीं माना जाता। अगला, न्यायालय के गुप्त बैठकों, जो गुप्त बैठकें हैं, गोपनीय बैठकें हैं, गुप्त बैठकों एवं कार्यवाहियों व रिपोर्ट का सही व उचित प्रकाशन। सही व उचित प्रकाशन का मतलब यह है पहले से न्यायालय से अनुमति ले ली जाए और यदि न्यायालय उसकी अनुमति दे दे तो वह सही और उचित प्रकाशन मान लिया जाएगा और फिर उसे न्यायालय की अवमानना नहीं मानी जाएगी। और अंतिम बात, अधीनस्थ न्यायालयों के न्यायाधीशों के विरुद्ध की गई ईमानदारी पूर्वक शिकायत, क्योंकि अधीनस्थ न्यायालय के न्यायाधीशों के विरुद्ध बहुत शरारती शिकायतें भी की जाती हैं, स्थानीय स्तर पर बड़े कैलकुलेशंस मैनिपुलेशंस होते हैं, लेकिन अगर ईमानदारी पूर्वक शिकायत की गई है तो वो न्यायालय की अवमानना में नहीं आएगी, और अगर ईमानदारी पूर्वक शिकायत नहीं है तो न्यायालय की अवमानना में शामिल मानी जाएगी। तो ये ऐसे आधार हैं जिन आधारों पर यदि न्यायिक कार्यवाही के संबंध में कोई प्रकाशन होता है या न्यायालय के संबंध में कोई बात कही जाती है तो उसे न्यायालय की अवमानना की श्रेणी में गिना नहीं जाता। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको केवल और केवल न्यायालय की अवमानना के अर्थ को समझाने का प्रयास किया है कि वास्तव में न्यायालय की अवमानना का अर्थ क्या है, आप ये सही अर्थों में और सरल शब्दों में समझ सकें। शेष न्यायालय की अवमानना के संदर्भ में जो विश्लेषणात्मक चर्चा है, ये तो कॉन्सेप्चुअल चर्चा थी, जो विश्लेषणात्मक चर्चा है, एनालिटिकल डिस्कशन है, वो हम लोगों ने इस वीडियो में नहीं किया है, वो हम लोग दूसरे वीडियो में करेंगे। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you.